हेलो दोस्तों, नमस्कार। मंजिल पर पहुंचने के लिए कांटों से घबराना नहीं चाहिए। मंजिल पर पहुंचने के लिए कांटों से घबराना नहीं चाहिए। कांटे ही एक ऐसा साधन है जो आपकी रफ्तार तेज करते हैं। इन दो लाइनों के साथ आज का वीडियो प्रारंभ करते हैं। मैं रोहित शर्मा अपने तहे दिल से आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ एनसीईआरटी, कोई सी बोर्ड हो, चाहे यूपी, बिहार, राजस्थान, सभी बोर्ड के विद्यार्थी इस वीडियो को देख सकते हैं। मैथ के अंदर हम बात पढ़ेंगे प्रश्नावली दो पॉइंट तीन का प्रश्न नंबर एक हम पहले कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे प्रश्न नंबर दो की। प्रश्न नंबर दो है, वो कहता है पहले बहुपद से दूसरे बहुपद को भाग करके जांच कीजिए कि क्या प्रथम बहुपद द्वितीय बहुपद का एक गुणनखंड है। ठीक है, हमको यह मालूम करना है कि क्या यह गुणनखंड है। और गुणनखंड की सबसे बड़ी खास बात यह है, गुणनखंड तभी होगा जब हम भाग करते हैं। ठीक है, तो भाग करने पर शेषफल क्या आएगा, जीरो आता है, तो गुणनखंड होगा। यदि शेषफल जीरो नहीं आ रहा है तो वो गुणनखंड नहीं होगा। ठीक है, भाग करने पर शेषफल जीरो आ गया तो गुणनखंड है, नहीं आया तो गुणनखंड नहीं है। ये छोटी सी ट्रिक है। तो इसका जो पहला सवाल है, प्रश्न नंबर सेकंड का पहला, ठीक है, उसको मैं बोर्ड पे लिख लेता हूं। बुक को रखते हैं साइड में। हाँ जी, पहला सवाल लिखते हैं। पहला है टी स्क्वायर माइनस थ्री का भाग देना है किसमें, two T four plus three T three minus two T square minus nine T minus twelve. एक बार टैली कर लेते हैं, क्योंकि कई बार लिखते समय थोड़ी बहुत गलती कर देते हैं, तो गलती नहीं करनी है अपन को। इससे बड़े हम आप इसको मिला लो एक बार। टी स्क्वायर माइनस थ्री का भाग देना है टू टी फोर, बिल्कुल सही है, प्लस थ्री टी थ्री सही है, प्लस टू टी स्क्वायर बिल्कुल सही है, minus nine T minus twelve बिल्कुल ये सही है। अब इसको हम प्रारंभ करते हैं।
इस वाली संख्या को लिखते हैं पहले two T four plus three T three minus two T square minus nine T minus के ट्वेल्व। इसमें भाग देना है हमें इसका टी स्क्वायर माइनस तीन का, ठीक है। तो भाग देने का बहुत सारा तरीका हम पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, उसी पैटर्न को यहाँ पर फॉलो करेंगे वापस और आसानी से सॉल्व करेंगे। तो जो पहले इसको थोड़ा रफ काम कर लेते हैं, वापस मैं आपको सिखा लेता हूँ। टू टी फोर, ठीक है, ये पहला नंबर हमने यहाँ लिख दिया। अब क्या करेंगे, जो टी स्क्वायर है इसका भाग देंगे। इसका मतलब ये क्या हो गया, क्या क्या कहना चाह रहा है, इसका मतलब ये हो गया दो गुना टी की पावर कितनी है चार, तो T multiply T multiply T multiply T, चार बार आ गया, एक दो तीन चार। इसको टी स्क्वायर मतलब टी मल्टीप्लाई टी से डिवाइड करना है, तो इससे कट गया, इससे ये कट गया, क्या बच गया टू और दो बार टी, तो टी स्क्वायर आपके यहाँ पर बच गया। अब जो टी स्क्वायर बचा है आपका, इस टी स्क्वायर को टू टी स्क्वायर को यहां लिख दो टू टी स्क्वायर, ठीक है। अब लिख दिया। अब इस नंबर का इस नंबर के साथ क्या कर दो, गुणा कर दो, मल्टीप्लाई कर दो। तो बिल्कुल करते हैं, देखो साहब टू टू आई जाएगा, टी स्क्वायर और टी स्क्वायर गुणा हो रहे हैं आपस में, तो गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, तो दो घात और दो घात कितने हो गए, चार हो गए। क्लियर, दोनों धनात्मक हैं तो धनात्मक आएगा आपका यहाँ पर। इसका मल्टीप्लाई इससे करेंगे, धनात्मक ये ऋणात्मक, तो ऋणात्मक आएगा, तो तीन दूनी छह माइनस के छह टी स्क्वायर। तो अब देखो टी स्क्वायर की पावर आ रही है और यहाँ पर पावर कितनी है तीन, तो तीन के नीचे इसको नहीं लिखेंगे, कहाँ लिखेंगे इसको, स्क्वायर के नीचे लिखेंगे यहाँ पर। तो माइनस तीन दूनी छह हो गया ना टी स्क्वायर, इसको अपने इसके नीचे लिख दिया। अब लाइन बना दो, माइनस करेंगे तो चिन्ह बदलेंगे, ये प्लस का तो ये माइनस का, ये माइनस का तो ये प्लस का हो गया, ठीक है। इससे ये कट गया, क्या बचा थ्री टी की पावर थ्री और माइनस प्लस क्या होगा, माइनस होगा। तो छः में से दो गए तो कितने बचे आपके, चार बचे, टी स्क्वायर। अब धनात्मक आएगा ऋणात्मक आएगा, देखो प्लस का छः माइनस का दो, कौन सी संख्या बड़ी है, प्लस की बड़ी है, तो प्लस में ही आंसर आएगा। अब इनको नीचे ले आते हैं साहब, माइनस के नाइन्टी माइनस के ट्वेल्व, इनको हम नीचे लेके आ गए। अभी जो पहले क्या था वैसा ही काम अब वापस करते हैं। अब जो थ्री है, टी थ्री टी की घात तीन को डिवाइड करेंगे टी स्क्वायर से, करो साहब, दो घाते तीन घाते कट गई तो कितनी बची, एक घात बचेगी, तो थ्री टी बचेगा इधर देंगे। ये भी धनात्मक था, ये भी धनात्मक है, धनात्मक आंसर आएगा थ्री टी। अब थ्री टी का इस संख्या के साथ जिसका हम भाग दे रहे हैं उसे गुना कर दो, तीन तो तीन आएगा ही आएगा। अब यहाँ टी एक है, यहाँ टी दो है, तो कितने टी हो गए, तीन टी हो गए, तो क्या हो जाएगा थ्री टी तीन, ठीक है, दोनों धनात्मक है, धनात्मक आंसर आएगा। अब तीन तिया नौ, नौ टी आ गया, नौ टी क्या है आपका, ये रहा नाइन टी, ये रहा, ठीक है। और धनात्मक ऋणात्मक तो ऋणात्मक आएगा, लाइन खींच दो, चिन्ह बदल दो, माइनस प्लस है तो माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, ये कट गया, क्या बचा फोर टी स्क्वायर, ये कट गया आपस में, माइनस के ट्वेल्व बचे। अब क्या करना है साहब, वही करना जो भी किया कुछ देर पहले। फोर टी है, फोर टी स्क्वायर में डिवाइड करेंगे वही टी स्क्वायर से, ठीक है, कट गया आपस में, ये भी टी स्क्वायर ये भी टी स्क्वायर, तो कट गया, क्या बचा फोर बचा, तो यहां लिख देंगे प्लस के फोर, ठीक है, प्लस के फोर। अब फोर का इस संख्या से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, फोर टी स्क्वायर, चार तिया बारह माइनस के बारह, चिन्ह बदल देंगे, ये प्लस का ये माइनस का, कट गया कट गया, क्या बचा जीरो, तो शेषफल क्या है आपका जीरो आ गया। और शेषफल जीरो आएगा तो गुणनखंड होगा, चूंकि आर एक्स बराबर जीरो, अतः पी एक्स जी एक्स का एक गुणनखंड है। हो गया, बहुत आसान तरीके से किया। चलो इसको इरेज करते हैं, अब सेकंड करते हैं। ये सेकंड वाला मैंने सारा सेट कर दिया, अब चलो करते हैं। थ्री एक्स की पावर फोर और ये एक्स की पावर टू, ठीक है, टू कट गया तो क्या बचा, थ्री एक्स स्क्वायर ही बचा। इसको लिखेंगे इधर थ्री एक्स की पावर टू हमने यहाँ पर लिखा साहब। अब इसका इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, करो तीन एक्स फोर आ जाएगा, ठीक है, घातें जुड़ जाती हैं। अब तीन तिया नौ, नौ एक्स की पावर तीन, ये भी बिल्कुल पास में ही है, दोनों धनात्मक है, धनात्मक लिख देंगे, तीन तिया नौ एक्स की पावर तीन। अब तीन एकम तीन, तो तीन एक्स स्क्वायर आ जाएगा। करो इसको, चिन्ह बदल देंगे, माइनस माइनस माइनस, ये कट गया। तो अब पाँच माइनस नौ, नौ माइनस पाँच तो क्या आ गया, चार आ गया। और एक्स की पावर तीन, ये माइनस है, माइनस की संख्या बढ़ी तो माइनस आंसर आएगा, माइनस और माइनस प्लस हो गया, सात और तीन दस, एक्स स्क्वायर आपका ये आ गया सब। इनको उतार लेंगे, plus two x plus two. चलो आगे करते हैं। माइनस फोर एक्स की पावर तीन में एक्स स्क्वायर से करो, कट गया, क्या बचा, माइनस के फोर एक्स, तीन में से दो गया तो एक ही बचेगा, तो यहाँ लिख देंगे ऊपर माइनस के फोर एक्स। लिख दिया सर जी, बिल्कुल लिख दिया अपन ने। अब करो गुणा कर दो, तो चार और एक्स चार आ ही जाएगा, इसकी पावर दो, इसकी एक, तो क्या जुड़ जाएंगे, तीन आ जाएगा, माइनस प्लस माइनस में ही आएगा, चार तिया बारह, माइनस के बारह एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और चार एकम चार, चार एक्स आ जाएगा, माइनस प्लस माइनस क्या आएंगे, चार एक्स। क्लियर। अब यहाँ चिन्ह बदल देंगे, धनात्मक धनात्मक, ये धनात्मक, इससे ये कट गया, दस में अब तो यहाँ आ जाएगा आपका टू एक्स स्क्वायर, प्लस का बड़ा है तो प्लस का आंसर आएगा, धन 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 हो जाएगा, तो चार और दो छः एक्स आ जाएगा, प्लस के दो आ गए आपके।
अब क्या करेंगे, जो करते हैं वही करेंगे भाई साहब, कुछ नया तो करेंगे नहीं। एक ही फंडा पकड़ लो, उसी से पूरा सॉल्व हो जाएगा। कट गया, क्या बचा, दो ही बचा। इस दो को यहाँ पर लिख देंगे, दो गुणा एक्स स्क्वायर करेंगे तो टू एक्स स्क्वायर आ जाएगा, है ना, और दो तिया छः एक्स आ जाएगा, और दो एकम दो आ जाएगा। चिन्ह बदल दो, माइनस माइनस माइनस, ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया, क्या बचा, जीरो बचा। अब शेषफल जीरो है <laughs> तो क्या होगा, अपना काम हो गया, गुणनखंड है, लिख देंगे चूंकि आर एक्स बराबर जीरो, अतः अतः पी एक्स जी एक्स का एक गुणनखंड है, हो गया। आप करते हैं तीसरा पार्ट। ये आपका तीसरा पार्ट रहा जो मैंने पूरा सेट करके लिख दिया। चलो करते हैं वही। पहले लिखेंगे x की पावर फाइव को डिवाइड कर देंगे x की पावर थ्री से, तीन पाँच देंगे दो आया तो x square आ गया। इस x square को यहाँ लिख देंगे। अब इसका पूरी संख्या से मल्टीप्लाई करेंगे तो x square का मल्टीप्लाई करेंगे तो घातें जुड़ जाती हैं, तीन और दो पाँच आ जाएगा। इसका करेंगे प्लस और माइनस माइनस आएगा तो तीन एक्स की पावर थ्री आ जाएगी, प्लस एक्स का करेंगे तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा। चिन्ह चेंज कर दो, माइनस प्लस माइनस, ये कट गया, चार इसका कट गया तो ये माइनस प्लस माइनस होगा तो कितना आ जाएगा, माइनस का x की पावर थ्री आ जाएगा। चार में तीन का तो एक बचा, मतलब x की पावर थ्री बच गया, प्लस और माइनस माइनस होगा, ये कट गया आपस में, बचा ही नहीं। इसको उतार लेंगे नीचे तीन एक्स प्लस वन, और इस वाले को लिख लेते हैं माइनस एक्स की पावर थ्री और नीचे कितना है एक्स की पावर थ्री। इससे ये चला गया, कितनी बार गया, एक बार भाग जाएगा ना, तो एक बार गया तो माइनस क्या तो उत्तर माइनस में आएगा। अब एक का इस पूरी संख्या से मल्टीप्लाई कर देंगे सेम आएगा, तो x की पावर थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे अपन माइनस के थ्री एक्स और माइनस प्लस माइनस के एक, और इसका इससे भी माइनस हो जाएगा। अब करो चिन्ह चेंज, प्लस प्लस प्लस, नहीं ये प्लस नहीं होगा सर जी, देखो कि माइनस माइनस ये प्लस का होगा ना, तो ये माइनस का हो जाएगा। ठीक है, चलो ये कट गया, माइनस प्लस ये भी कट गया, दोनों धनात्मक है, एक और एक दो आ गया। अब देखो साहब शेषफल कितना आ गया इसमें, दो आ गया। तो ये गुणनखंड नहीं है, शेषफल यदि बचता है जीरो नहीं आता तो गुणनखंड नहीं होता। चूंकि आर एक्स बराबर दो जो क्या नहीं है, जीरो नहीं है, अतः यह एक गुणनखंड नहीं है। ठीक है, ये प्रश्न दो हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब आगे के प्रश्न हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।